तो भाई ये है Innova Hycross second top model और इसका साउंड जो है ना एकदम भच था, मगर हम लोगों ने इसमें जो कंपोनेंट और कोएक्सल स्पीकर दो सेट जो डाले हैं ना, वो पहले मैं आपको दिखाता हूँ और उसके बाद लास्ट में इसका साउंड सुनाऊंगा मैं आपको। ये जो दो स्पीकर दिखाई दे रहे हैं ना, मोको का ये जो है ये कंपोनेंट है और इन्फिनिटी का कोएक्सल स्पीकर है, है ना। तो यही दो चीज़ हम लोगों ने इसमें लगाया है। अब पहले इसका आरएमएस अपन लैपटॉप से निकालेंगे, कितना आरएमएस गाड़ी का आ रहा है, क्योंकि ये इनोवा हाई क्रॉस है। उसके बाद शुरू करते हैं इसका काम। तो काम यहाँ पर आप देख सकते हैं, ओरिजिनल स्पीकर का साउंड भी आपको हल्का फुल्का सुनाई दे रहा होगा। तो चलते हैं अंदर और यहाँ पर वही स्पीकर आपको दिखाई पड़ता है जो हम लोग लगा रहे हैं, है ना। और इसका साउंड क्वालिटी बहुत ख़त्म है, तो उसी चीज़ को अपन लोग चेंज करने वाले हैं। तो फिर चलते हैं और चेंज करते हैं इसके साउंड को। तो यहाँ पर जो है ना, डोर पैड को हम लोगों ने पहले ही खोल के रख दिया है, पहले ही खुला हुआ है। ये इसका स्पीकर है जिसको अब हम लोग रिमूव करने वाले हैं। और रिमूव करने के बाद जो है ना, रिपीट लगे रहता है इसमें दो दो तीन तीन ठो। इनोवा हाई क्रॉस में मैं आपको बताते हुए चलूँ कि छः इंच स्पीकर लगेंगे और इसमें सिक्स इंच डी नॉइस का जो है रिंग लगाना पड़ेगा बॉक्सटिक कंपनी का। उसके बगैर इसमें साउंड नहीं आने वाला। अगर आप साउंड को अपग्रेड कराने वाले हो ना, तो बगैर उसको चेंज किए उस रिंग को इसमें साउंड अपग्रेड होने वाला ही नहीं है। इसका आरएमएस पहले लैपटॉप से निकालना पड़ेगा। तो इसका जो ओरिजिनल स्पीकर है उसको हम लोग खोल रहे हैं अभी, और उसके बाद इसमें ना चार सेट जो दो सेट स्पीकर है उसको लगाएंगे। फ्रंट में डालेंगे बुलेट सीरीज कंपोनेंट मोको का, और बैक साइड में डालेंगे बॉस्टिक के रिंग के साथ में अपन लोग इन्फिनिटी के कोएक्सल, है ना, 280 वाट कुछ है उसका। और उसके बाद लास्ट में मैं आपको इसका साउंड भी सुनाऊंगा, तो आप बने रहिए हमारे साथ में। पहले तो इसको रिमूव कर लेते हैं। ये इसका पेपर कॉन स्पीकर है जो कि बहुत हल्का है। इसका साउंड अपन लोगों ने सुना है, उतना मज़ेदार नहीं है इसका साउंड। यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कि स्पीकर सारा जो है खुल चुका है। और भी दरवाजे का अगर स्पीकर मैं दिखाऊं तो यहाँ पर का भी स्पीकर जो है एकदम खुल के तैनात हम लोगों ने रख दिया हुआ है। राइट साइड की बात करें डोर की, तो राइट साइड का भी चारों स्पीकर हम लोगों ने खोल दिया है। थोड़ा सफाई से काम करना पड़ेगा। इसके स्पीकर में रिंग भी लगता है, रिंग मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो रिंग दिखाई दे रही है बॉस्टिक की सिक्स इंच हेलमेट रिंग, यही है इसकी रिंग, है ना। तो ये रिंग के साथ में लगेगा। ये वाला बॉस्टिक का रिंग स्पीकर का है। और इसका ओरिजिनल स्पीकर जो मैं खोल के रखा हूँ पेपर कोन सब छः इंच का है। तो ये दोनों स्पीकर को आप लोग देख सकते हो, ये दोनों स्पीकर जो है छः इंच का है। और इसी स्पीकर को खोल के अपन लोग यहाँ पर वायरिंग करेंगे, कपलर टू कपलर वायरिंग होगी, आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसका आरएमएस हम लोगों ने निकाल लिया है, क्योंकि नई गाड़ी में मेरे को नहीं लगा था कि ऐसा दिक्कत आएगा, पर इनोवा हाई क्रॉस के साउंड सिस्टम में दम नहीं है। सेकेंड टॉप वेरिएंट की बात कर रहा हूँ मैं, जो कि आज हमारे पास खड़ी हुई है।
है ना। तो फिर चलते हैं और इसका सामने का स्पीकर हम लोगों ने मेरे ख्याल से फिट भी कर दिया है। तो यहाँ पर बुलेट सीरीज़ का स्पीकर मोको का उसी रिंग के साथ में मैंने लगाया है और इसका ट्विटर भी लगाऊंगा। तो स्पीकर आप पहले देख सकते हो, वायरिंग पूरी हो चुकी है इसकी। और उसके बाद ये वाला इसका जो है ये ट्विटर है इसका, जो फ्रंट डोर में ही लगेगा, कंपोनेंट में ही रहता है, मोको कंपनी का है। राइट साइड के दरवाजे पे हम लोगों ने स्पीकर को फिट कर दिया है। बुलेट सीरीज़ स्पीकर है, आरएमएस इसका अच्छा खासा है, कहीं से कोई दिक्कत नहीं है। और उसके बाद हम लोगों ने इसमें डीवीआर भी लगाया है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो अभी आप स्पीकर का काम देखिए। बैक साइड के डोर पर चलते हैं तो बैक साइड के डोर में वो रिंग टाइट हो गई है, बट स्पीकर नहीं लगा है, स्पीकर लगने वाला है और इसका काम अभी भी चालू है। राइट साइड के डोर में अभी स्पीकर को फिट किया जा रहा है। इन्फिनिटी का कोएक्सल मैंने आपको बताया था और इन्फिनिटी का कोएक्सल ही डलेगा। चारों अगर कंपोनेंट डलवा लोगे तो साउंड में मज़ा नहीं आएगा, इसीलिए मैं ये डाल रहा हूँ क्योंकि चारों कंपोनेंट डलेगा तो फिर एम्पलीफायर लगाना पड़ेगा। इस इस मॉडल के प्लेयर में उतना आउटपुट नहीं है, मैं आपको बताता चलूँ, कहीं आप ऐसा ना हो कि साउंड के चक्कर में चारों कंपोनेंट डलवा लो लेकिन साउंड एकदम कोएक्सल जैसा ही आ रहा है। तो ये भी आपको दिमाग थोड़ा सा लगाना पड़ेगा। मैं आपको बताने के लिए यह वीडियो बना रहा हूँ, उसको आप ध्यान में रखिए। तो इन्फिनिटी का जो कोएक्सल स्पीकर मैं बोल रहा था, यहाँ पर वो आपको लगा हुआ दिखाई दे रहा है। ये इन्फिनिटी का नॉर्मल कोएक्सल स्पीकर है जो कि पीछे से ट्रेबल को बूस्ट करेगा और सामने बेस बूस्ट और ट्रेबल के साथ में ये जो बुलेट सीरीज़ के स्पीकर हैं ये आपके काम में आ जाएंगे। ठीक है, तो इस स्पीकर को काम में लाने के लिए सबसे पहले तो अपन लोग चलते हैं और देखते हैं इसके इंफोटेनमेंट सिस्टम की तरफ कि क्या पोजीशन है इसका। अब बुलेट सीरीज़ स्पीकर की एक खासियत मैं आपको बता दूं, कल को अगर कुछ भी होता है ना तो ये जो है आपका नॉइज़ क्रिएट नहीं करेगा। इसके ट्विटर को हम लोगों ने यहाँ पर प्लेस कर दिया है, ट्विटर यहाँ पे प्लेस हो चुका है। अब अंदर जाना है और सिर्फ इसके साउंड को हम लोगों को सुनना है कि साउंड किस तरीके से आता है, क्या होता है, कैसा होता है। डोर पैड यहाँ पर जो है पैक होता हुआ नज़र आ रहा है। डोर पैड पैक होने के बाद तो आपको साउंड का कुछ अलग ही मज़ा आने वाला है। डोर पैड को पहले पैक कर लेते हैं, उसके बाद चारों डोर बंद करके एक बार आपको सुनाई देंगे। इंफोटेनमेंट सिस्टम की अगर मैं बात कर लूँ तो इंफोटेनमेंट सिस्टम कंपनी फिटेड है। इसका आरएमएस निकल के आ रहा है फोर्टी फोर्टी, उसके हिसाब से स्पीकर लगा हुआ था इसमें, और जिसके हिसाब से स्पीकर मैंने आपको बताया वो उतना साउंड अच्छा नहीं दे रहा था। तो इसका जो ओरिजिनल इंफोटेनमेंट सिस्टम है, अगर उसी में साउंड आपको चाहिए तो ये जानकारी आप नोट कर लिए रहो कि सामने दो कंपोनेंट और बैक साइड में कोएक्सल स्पीकर लगाना पड़ेगा आपको। और अगर आपने चारों कंपोनेंट स्पीकर अगर डाल दिया तो फिर साउंड उतना मज़ेदार नहीं आ पाएगा इसका। तो ये जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है, पहले इसमें ब्लूटूथ वगैरह कनेक्ट कर सकते हैं, एंड्रॉयड ऑटो, कार प्ले सारी चीज़ है इसमें, लेकिन फ्रंट कैमरा नहीं है, बैक कैमरा है, फ्रंट कैमरा नहीं है। तो फ्रंट कैमरा के लिए हमने डीवीआर भी लगाया हुआ है, तो डीवीआर को मैं आपको थोड़ा दिखा दूंगा थोड़ी देर बाद।
पहले इस प्लेयर की सेटिंग को कर लेते हैं और उसके बाद अभी थोड़ी देर बाद इसका साउंड को भी सुनेंगे तो आपको समझ में आएगा कि कितना अच्छा साउंड आ रहा है। पहले जो इसका साउंड था उससे तो हज़ार गुना ज़्यादा अच्छा साउंड आ रहा है। कस्टमर जो गाड़ी वाले भैया हैं वो भी खुश होकर गए हैं। ऐसी कोई बात नहीं कि पहला जो साउंड आ रहा था वो बेकार लग रहा है या बकवास लग रहा है, ऐसा कोई बात नहीं है। उनको भी ये साउंड पसंद आया है। तो उसमें अपन लोग साउंड को सुनाएंगे और इसका आरएमएस जैसा कि मैंने बताया था आपको, आपको वैसे ही सेट करना पड़ेगा। इंफोटेनमेंट सिस्टम भी ठीक ठाक ही है इसका, पर ठीक ठाक रहने से कुछ नहीं होता है, आपको थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा। और नई गाड़ी है तो फिर आपको थोड़ा समझ कर चलना पड़ेगा। इसका डीवीआर को मैं अगर आपको दिखाऊं तो डीवीआर ये लगा हुआ है, ये वाला डीवीआर है जो हम लोगों ने लगाया है। तो गाइस कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye guys.